कि अज़िए स्टूडेंट्स वेलकम तुमाई इस्टूट चैनल अभी पिछले लेक्चर में हम लोग बात कर रहा है जो पढ़ रहा है वो हम पढ़ रहा है कि कीवेज एंड स्प्लाइंज ठीक है इनके बारे में जो हम डिटेल इसका संग चल रहा है तो उसमें हम टाइप सा कीज पढ़ रहे हैं टाइप साफ कीज में आपने जो संकी थी उसके बारे में पढ़ा और उसके कितनी टाइप्स होते हैं वो सहरे पढ़ लिया आपने इसके साथ आपने पढ़ा था कि क्या उसके अपने उसके बारे स्टूडी कर लिए अब नेक्स्ट उसके आगे कौन अधे पॉर्शन Umsinct कि बोलता हैं वह केवल यांकि जो सान्य कीली होता है जो स्लाठ कटा याद॥ जो फ्लाइट की होती है इस का जो लगाते है इस तरह के कीश को यह आपका जैसे यह साफ का पोर्षन वा और इस के ऊपर इसके जो है वो लगता है आपका भीडिया पीजल पॉर्शन होता तो उसका नीचे का पॉर्शन होता है जो साफ के साथ लगता है वो इस तरह से होता है कि ये नीचे का पॉर्शन फ्लाइट होता पुरी तरीके से और जहां पे जब साफ के साथ ये लगता है तो साफ का पॉर्शन ये की सर्कुलर होता है तो ऐसी जगह तो थोड़ा साफ कॉम्पीट करके क्या कर कर देते हैं तो इस तरह से जो यह पुरा पुरा फ्लाइट पोर्शन है वो साथ के फ्लाइट पोर्शन के साथ एड़ेस्ट हो जाता है तो इस तरह की जो की है उनको हम बोलते हैं फ्लाइट सेडल की लेकिन अगर बूसरी जो की है उसका जो पोर्शन है अगर यह इस तरह से क कर वा रहा है थी उसी तरह से अ में बना कर रखा जाता है और उपर काा हिस्सा की तो कि में लगा होता है सब्सक्राइब भाब देते हैंग कंगी तो यह घुद्छ शायवोट गवन वे दोनारों के भाव ता जिए मुद्छ होता है यह तो hollow saddle की actually जो होती है यह hold करी जाती है by friction यानि जो friction नरहा होता है इन दोनों के बीच में उस friction की वज़ा से कि उपर का portion तो already keyways में होगा जो की जो पुली है और जब की नीचे का portion इस पे जो टिका होता है वो इसके friction की वज़ा से टिका होता है तो इसलिए यह वाली जो कीज होती है इनका यूज के जाता है low torsional load carry करने में ठीक है यह low torsional load जो transmit करना है इसके साथ साथ इन की जो होती है इसलिए इसको टेंपरोली कर जाता है तो इसलिए यह जो कीज होती है यह eccentric और के fix के लिए यूज करी जाती है сяч प्रेक्ट टैंजम्त की जो होती वह हमेशा प्रेर विला और दोनों की इस तरह से सिप्र ता तुम्हार का इस तरो निपिष्द लेए इसे खी旜 और वह किष्टोंरे सिंस्टils के रिएrie है धीक है दूसरी ही उसको दूसरे डारेक्शन में ने करती है कि इस तरीके सभी उती है और वह उता है उसको माने इस हमें उसको ऐस प करनेरा нак और जब क्यूंच। तोष्यूर वाल आप का स taraf तो जब दोनों हिस्ष्य को जोड दिया जाता कि एक की सार्कुलर। लगता है तो इस सेक्षण वाले और निदि रेकाई कर दिहां हैं इसको हम रीमिंग कर सकते हैं, ये प्रोसेस या एड़्वार्ट है इस वाली की के साथ होता है, ठीक है, सर्कुलर की जो होती है, वो लोड अगर ट्रिफर करना है, लोड और स्रेल लोड ट्रांस्पिट करना है, साफ्ट से कुली में या कुली से साफ्ट में, तो उसके लिए ये काफी सुटेबल होती है, सबसे ज़्यादा सुटेबल अगर की का है, तो वो यही वाली होती है, इस तरह के लोड और स्रेल लोड के लिए, राउंड की, नेक्स है स्प्लाइन्स, कई बार क्या होता है, कि जैसे ये साफ्ट है, और इस साफ्ट में आल लेडी जो कीज होती है, वो इसी के साथ इंटिग्रेटर होती है, जैसे माल लेजे एक आपने यहाँ पे एक कीज रखी, एक पीज रखा और इसको विल्ड कर दिया, आपने इ या फिर इसको इस के साथ इसी तरह से किया, या लेडी यहाँ कई जगह पे ऐसे ऐसे ऑसे कीव बनी ही रहती है, तो जब passive जो होता है वो कीज के साथ इंटिग्रल होता है, या लेडी इसी के साथ जुड़ा होती है, एक की यहाँ लगी, दूसरी यहाँ लगी, तीसरी वहां लगी इस से तरह से की जिसके ऊपर integrated होती है तो यह integrated की जो slot कटे होते हैं आपके जो मर्या पोली के उसके साथ आसानी से फिर हो जाते हैं तो इस तरह जो साफ होता है जिसमें की और लेडी इंटेग्रेटर होती हैं उनको आप बोलते है इस तरह से जो आपके इवेन नमबर में लगाए जाते हैं यह जो आपके स्प्लाइन होता है जो इसकी जुख होते हैं वह एक पॉजिटिव ड्राइब का भी काम करता है और साथ-साथ अगर किसी सेक्षन को एक एक एक्सियल मोमेंट भी चलिए तो उसके एक एक्सियल इस तरीके से आपने जाना है जूते हैं चुख पैए कर लिए आल्पाउट आपने बढ़ेती कि झाल झाल झाल